छोटी मोर क्या खाता है मोर के बारे में बात करेंगे मोर का भोजन क्या होता है बहुत पहले से यह माना जाता है कि मोर क्या खाता है साप खाता है सुने ओ मोर साप खाता है ठीक लेकिन जो मोर चिडिया घर में रहता है उसको साप देते होंगे लोग खाने के लिए मोर का खोजन साप होता है बहुत पसंद सिखाता है साप को निगल भी लेता है चोटे चोटे सापों को तो जो चिडिया घर में मोर होता है तो उसको साप दिया जाता होगा खोजन में नहीं मोर जो होता है वह सरवाहारी होता है यानि साकारी और मांसारी दोनों होता है जो चिडिया घर में मोर पाल करके रखा जाता है वो उसको क्या दिया जाता है खाने में दाना दिया जाता है और छोटे-छोटे किलो को वहाँ पे छोटे-छोटे किलो को खाता है लेकिन जो मोर जंगल में रहते हैं वो क्या करते हैं वो साप खाते हैं, जो मोर जंगल में रहते हैं, वो साप खाते हैं, और जो मोर पाप, चीडिया घार में होते हैं, उसको दाना दिया जाता है खाने के लिए, तो इसी साब से मोर क्या होता है, सरवहारी होता है, बहुत पहले से पुराणे समय से यह माना जाता है, कि मोर क्या होता हुता है सरवाहारी होता है और मुर हमारे देश का क्या है अब राश्ट्रियद पक्षिमी है ठेख नहीं है मुरं बहुत स्दूरता है देखने में ढूर्क का पश भी होता यह हो गया